हेलो welcome दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक बार फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों यदि आप sarkarinaukri ki taiyari कर रहे हैं या तैयारी करने की शुरुआत करना चाहते हैं या काफ़ी सालों से तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा जो आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों बेसिकली आपको पता होगा कि काफ़ी लोग हैं जो sarkarinaukri ki taiyari करते हैं, कुछ लोग ट्वेल्थ के बाद करते हैं, कुछ लोग ग्रेजुएशन के बाद करते हैं, कुछ लोग पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद करते हैं। तो दोस्तों हर कैंडिडेट अलग-अलग स्टेजेस पे इसकी तैयारी करता है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो एक sarkarinaukri ki taiyari करने वाले युवा को पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों यदि वो बातें पता नहीं होती हैं तो फिर लाइफ में क्या काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, फिर जिसके कारण उनको काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों जैसा आपको पता होगा काफ़ी लोग हैं जो आईएएस की तैयारी करते हैं, काफ़ी लोग हैं जो एसएससी की तैयारी करते हैं, कुछ लोग बैंक्स की करते हैं, कुछ लोग रेलवे की करते हैं। तो हर कोई अपने अकॉर्डिंग अलग अलग तरह की प्रिपरेशन करना शुरू करता है। और दोस्तों जैसा आपको पता होगा कुछ स्टेट एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं, उनकी तैयारी करते हैं। तो दोस्तों हर व्यक्ति अपने अकॉर्डिंग अपने लेवल पे प्रिपरेशन करता है। तो दोस्तों ये तो आपको बिल्कुल नॉर्मल सी बात मैंने अभी बताई। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट बात क्या है उसको समझेंगे हम इस वीडियो में। दोस्तों जैसा आपको पता है, मान लीजिए आपने आईएएस एग्जाम दिया, या आपने पीसीएस दिया, या आपने एसएससी दिया, या आपने बैंकिंग का दिया, या आपने रेलवे का दिया, आपने कोई भी एग्ज़ाम दिया, तो दोस्तों आपको पता है कि आप तैयारी करने में लग जाते हो। लेकिन दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि जब आप ट्वेल्थ के बाद तैयारी करने के लिए शुरू करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपके पास कितना समय है govt job preparation करने के लिए। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा, अरे सर हमको पता है 18 साल से उम्र शुरू होती है और 27 साल तक जाती है कुछ फॉर्म्स में, कुछ फॉर्म्स में 25 साल तक जाती है, तो सर इसमें क्या दिक्कत की बात है, ये तो हमको पता चल ही जाता है। तो दोस्तों मैं आपसे ये कहना नहीं चाहता हूँ, मैं कुछ और कहना चाहता हूँ, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहिए। दोस्तों इसी तरीके से जो ग्रेजुएशन वाले हैं वो भी तैयारी करना शुरू करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन वाले भी शुरू करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है या आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया है या आपने ट्वेल्थ कर लिया है, अब इसके बाद आप ये सोचिए कि जो आप govt job ki taiyari करेंगे, चाहे वो आपका आईएएस हो, चाहे पीसीएस हो, चाहे आपका एसएससी हो, चाहे आपका बैंकिंग हो, चाहे आपका रेलवे हो, तो आप कितने साल तैयारी करेंगे? एक साल करेंगे, दो साल का समय देंगे, तीन साल का समय देंगे, चार साल का समय देंगे, पाँच साल का समय देंगे, छः साल का समय देंगे या सात साल का समय देंगे। तो दोस्तों जो भी आप समय देना चाहते हैं उसके अनुरूप पहले सोचिए।
क्योंकि दोस्तों बेसिकली क्या है, इन केस अगर आपका बाई चांस सिलेक्शन नहीं हुआ गवर्नमेंट जॉब में तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि आप कितने सालों तक देंगे। अब कुछ लोग सोचते हैं कि जब ओवर एज होंगे तब तक देंगे। तो दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा, काफ़ी ऐसे एग्जाम्स होते हैं हमारे यहाँ जिनकी उम्र 40 साल होती है अपर एज, किसी किसी में 45 साल होती है। तो दोस्तों अगर आप सिर्फ अपर एज को देख के अपनी तैयारी करेंगे तो आप सोच के देखिए, आप जब 40 साल के हो जाएंगे और उस समय तक आप प्रिपरेशन करेंगे तो आपकी लाइफ में कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ चुकी होंगी। तो दोस्तों ये चीज़ समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए मैंने आपसे कहा, अगर आप ट्वेल्थ के बाद तैयारी कर रहे हैं, ग्रेजुएशन के बाद कर रहे हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद कर रहे हैं, तो आप ये सोचिए कि आप कितने साल तैयारी करेंगे। और दोस्तों एक बात यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप ये सिर्फ मत सोचिए कि sarkarinaukri सब कुछ है। दोस्तों ऐसे कई एग्जाम्पल्स हैं जिन्होंने sarkarinaukri से बहुत गुना ज़्यादा पैसा कमाया। दोस्तों मैंने आपके लिए काफ़ी वीडियोस बना रखे हैं, पैसा बोलता है प्लेलिस्ट में। दोस्तों उसमें पैसे कमाने के काफ़ी तरीके बताए गए हैं, उनको आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने अपना एक ये टारगेट नहीं बनाया कि हम पाँच साल तैयारी करने के बाद अगर हमारा सिलेक्शन होता है तो ठीक है, अदरवाइज हम दूसरा काम करेंगे। अगर आपने ये टारगेट नहीं बनाया और आपने ये सोचा कि अरे दो साल और तैयारी कर लेते हैं, अरे तीन साल और कर लेते हैं, जब इतनी मेहनत की है, तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपके पास पैसा नहीं होगा। और दोस्तों आपको भी पता है कि लाइफ जीने के लिए पैसे की कितनी इंपॉर्टेंस है। तो दोस्तों आपको भी पता है कि पैसा होना आज की डेट में कितना ज़रूरी है। तो दोस्तों इसलिए मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि आप सबसे पहले एक अपना टारगेट बनाइए कि मुझे ग्रेजुएशन के बाद इतने साल का समय देना है, अगर मेरा sarkarinaukri नहीं लगता है तो मैं ये काम करना शुरू कर दूंगा। इसी तरीके से अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद तैयारी करते हैं तो आप ये डिसाइड कीजिए कि इतने साल मैं तैयारी करूंगा, इसके बाद मैं ये काम करना शुरू कर दूंगा। इसी तरीके से आप अगर ट्वेल्थ के बाद प्रिपरेशन करते हैं या टेंथ के बाद करते हैं तो आप ये डिसाइड कीजिए कि मैं इतने साल तैयारी करूंगा, इतने सालों के बाद अगर मेरा सिलेक्शन नहीं होता तो मैं ये काम करना शुरू कर दूंगा। दोस्तों मैं आपसे इसलिए ऐसा कह रहा हूं क्योंकि काफ़ी लोगों को मैंने देखा है कि उन लोगों की जो उम्र है तीस साल, बत्तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल तक हो जाती है, लेकिन वो आज भी तैयारी में लगे हुए हैं, ना कुछ पैसे कमा रहे हैं, ना एक अपना अच्छा जीवन जी पा रहे हैं। दोस्तों पैसे कमाना कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, आप कैसे भी हो, आपको कुछ भी आता हो, आपको कुछ ना कुछ डेफिनेटली बात है, कुछ ना कुछ ज़रूर आता होगा। हर व्यक्ति को कुछ ना कुछ ज़रूर आता है। अब दोस्तों आपको उस समय ये नहीं सोचना है कि ये काम ख़राब है, ये काम अच्छा है, इस काम को करेंगे तो लोग क्या कहेंगे, इस काम को करेंगे तो लोग क्या कहेंगे। अगर दोस्तों आप ये सोचने में लग गए तो फिर डेफिनेटली बात है कि आप अच्छा काम नहीं कर पाओगे। तो इसलिए आपको बिल्कुल ये नहीं सोचना है कि लोग क्या कहेंगे। अगर दोस्तों लोगों के बारे में आप पड़े रहोगे तो फिर आप पैसा कैसे कमाओगे।
तो दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा आपसे कि ज़रूरी नहीं है कि सभी को sarkarinaukri मिले। दोस्तों मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा अभी रिसेंट की वैकेंसी का। दोस्तों रेलवे का फॉर्म भरा गया था। अब भरने वालों की संख्या क्या है, 2 करोड़ से ज़्यादा थी। भरने वालों की संख्या 2 करोड़ से ज़्यादा थी और भर्ती का नाम था रेलवे ग्रुप डी। अब दोस्तों इसमें केवल जो वैकेंसी थी वो लगभग 1 लाख के आसपास थी। जो मुझे ध्यान है वो वैकेंसी लगभग 70,000 थी एक्चुअली। तो 70,000 के आसपास वैकेंसी थी, 70-75, मतलब 70,000 से लेकर एक लाख के, 1 लाख से ज़्यादा नहीं थी वैकेंसी, तो इतनी वैकेंसी थी। अब आप बताइए कि 2 करोड़ लोग फॉर्म भरने वाले हैं और नौकरी कितनों को मिलेगी? सिर्फ 75,000 से लेकर 1 लाख लोगों को। और दोस्तों बाकी के जो 199 लाख लोग बचे उनका क्या होगा? अगर दोस्तों वो 199 लाख लोग लगे रहेंगे sarkarinaukri में, क्या तब उनको मिल जाएगी? तो ऐसा नहीं होने वाला कि उनको नौकरी मिल जाएगी। तो दोस्तों कैंडिडेट्स तो रह ही जाने हैं, ये तो बिल्कुल श्योर बात है। तो दोस्तों आप सिर्फ ये मत सोचिए, काफ़ी मैंने ऐसे वीडियो देखते हैं, देखते आऊँ मैं, मैंने भी काफ़ी जब मैं प्रिपरेशन करता था और मैंने प्रिपरेशन की तो मैंने भी काफ़ी ऐसे वीडियोस देखे कि जिसमें बताया जाता था अरे लगे रहोगे तो क्यों नहीं होगा, ये करते रहोगे तो क्यों नहीं होगा। काफ़ी मैंने ऐसे मोटिवेशनल वीडियोस देखे हैं, काफ़ी लोगों को देखते हुए भी देखा है। तो दोस्तों ये चीज़ें देखी हुई हैं कि मतलब काफ़ी लोग बहुत अच्छा मोटिवेशन दे, देते हैं कि मतलब किसी काम को करने की सोच लो तो क्यों नहीं होगा, ये सब लोग कहते हैं। तो दोस्तों सिर्फ एक मोटिवेशन के भरोसे बैठकर अपनी पूरी ज़िंदगी आपको मेरे अनुसार नहीं गंवानी चाहिए। आपकी लाइफ है, आप एक अच्छी लाइफ जी सकते हो। दोस्तों आप खुद सोच के देखिए, अगर आप तैयारी करते रहे sarkarinaukri की और आपकी उम्र 40 साल हो गई, तो दोस्तों उस, उस बीच में अगर आपने पैसे कमाना शुरू नहीं किया तो आपकी लाइफ का क्या इम्पैक्ट होगा, ये आपको समझ में आ रहा होगा। आप इस समय इतने समझदार हैं। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं, आप अपना टारगेट बना सकते हैं 3 सालों का, 5 सालों का, 7 सालों का। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा समय तो आप 10 सालों का टारगेट बना सकते हैं। और उस समय के बाद आपको क्या करना है, अगर इतने समय में आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो आपको कुछ ना कुछ जो आपके अनुरूप बेटर काम हो, जो आपको अच्छा काम लगे, उस काम को आप पकड़ लें। और अगर फिर भी आपको लगता है कि मैं तैयारी करूं तो आप उसके साथ तैयारी करते रहिए, जिससे कि कम से कम आपकी लाइफ में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना आए। दोस्तों मैं काफ़ी वीडियोस देखे हैं, काफ़ी लोगों को वीडियो देखते हुए देखा भी है, लेकिन दोस्तों मैं देखता हूं कि मतलब लोग बताते तो हैं ऐसे है वैसे है, लेकिन जो रियलिटी होती है वो कोई नहीं बताता है।
बहुत ही कम ऐसे वीडियोस मिलते हैं जहाँ पे आपको रियलिटी बताई गई हो। तो दोस्तों मैं आपको बिल्कुल रियलिटी से अवगत कराना चाहता हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझनी चाहिए और समझते हुए ही अपनी तैयारी करना चाहिए। ये नहीं कि केवल एक भेड़ चाल में चले पड़े हैं चले पड़े हैं और अपनी ज़िंदगी में आज पैसे की ज़रूरत है और कहीं ना कहीं अपनी सारी जो सुख सुविधाएं होती हैं उनको आपने खुद त्याग रखा है। तो दोस्तों ये बिल्कुल मत सोचिए कि sarkarinaukri सब कुछ है, ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं है। दोस्तों काफ़ी बिजनेसमैन मैंने देखे हैं जो महीने का 5 लाख रुपया कमाते हैं, 2 लाख रुपए महीने कमाते हैं। दोस्तों केवल ये मत सोच के बैठिए कि sarkarinaukri सब कुछ है। तो बस यही कहना चाहूँगा, वीडियो एंड करने से पहले आप अपने टारगेट्स बनाइए कि मुझे हाँ इतने समय तक प्रिपरेशन करना है, इसके बाद मुझे कोई काम पकड़ना है, जिससे कि दोस्तों आपकी जो लाइफ है वो काफ़ी अच्छे से चलती रहे। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि हमारा वीडियो आपको हेल्प कर रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों इस वीडियो को क्या कीजिएगा, आप शेयर कर दीजिएगा उन लोगों तक जो आज भी 40 साल के हो गए, 45 साल के हो गए, 35 साल के हो गए, लेकिन प्रिपरेशन करने में लगे हुए हैं, तो शायद उनको बात समझ में आए और उनकी हेल्प हो सके। और दोस्तों जो लोग चैनल पे नए हैं, जुड़ना चाहते हैं हमसे, तो दोस्तों नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर आप प्रेस कर दें। प्रेस करते नोटिफिकेशन बेल आएगा उस पर आप प्रेस कर दें। दोस्तों अगर आप ऐसा करते हैं तो जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाएगा। And thanks for watching our video. मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।